रोज़ाना ज्ञानवर्धक चीज़ों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, यूँ तो हर दिन और हर हफ्ते ग्रहों की दशा बदलती रहती है। ऐसे में ग्रहों के इस परिवर्तन से कभी किसी व्यक्ति को लाभ होता है तो किसी व्यक्ति पर दुखों का पहाड़ टूट जाता है। गौरतलब है कि एक बार फिर से ग्रहों ने अपनी दशा और दिशा बदल ली है। जी हाँ, इस बार ग्रहों के इस महासंयोग से नुकसान तो नहीं बल्कि लाभ होने वाला है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 12 जून को सूर्य ग्रह अपना नक्षत्र बदल रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सूर्य देव 12 जून की सुबह मृगशिरा नक्षत्र में प्रवेश करेंगे और 21 जून तक इसी में रहेंगे। यह परिवर्तन शुक्रवार के दिन हो रहा है। शुक्रवार जैसा कि आप जानते हैं माता लक्ष्मी जी का दिन होता है। और दोस्तों, सूर्य के इस परिवर्तन की वजह से इसका प्रभाव कुछ राशियों पर भी देखने को मिलेगा। कुछ राशियों पर तो इसका अच्छा प्रभाव होगा, लेकिन कुछ राशि वालों के ऊपर इसका मिला-जुला प्रभाव भी देखने को मिलेगा। तो आपकी राशि के लिए ये परिवर्तन क्या असर दिखाएगा, चलिए अब आपको हम इस वीडियो में बताते हैं। तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक ज़रूर देखें। चलिए शुरू करते हैं। बात करें अगर मेष राशि की, तो सूर्य के नक्षत्र परिवर्तन से मेष राशि वाले लोगों को फायदा होगा। सूर्य के प्रभाव से मेहनत बढ़ेगी और उसका अच्छा फल भी मिलेगा। 22 जून तक इस राशि वालों को धन लाभ हो सकता है। किए गए कामों से इनको तरक्की मिलेगी। सेहत के मामलों में आपको संभल कर रहना होगा। बात करें अगर वृषभ राशि की, तो मृगशिरा नक्षत्र में सूर्य के प्रवेश करने से आपको भाई बहनों की सेहत को लेकर चिंता रहेगी। आर्थिक स्थिति में सुधार होने के योग बन रहे हैं। रुका हुआ पैसा वापस मिल सकता है। आपकी सेहत में सुधार आएगा। अच्छी आदतें आप अपनाएंगे। दाम्पत्य सुख आपका बढ़ेगा। रोजमर्रा के काम भी समय से पूरे हो जाएंगे। बात करें अगर मिथुन राशि की, तो आपके लिए परेशानी वाला समय हो सकता है। खर्चा बढ़ने की संभावना है। दूर स्थान की यात्रा हो सकती है, लेकिन सेहत को लेकर आपको सावधान रहना होगा। किसी से विवाद हो सकता है। कामकाज को लेकर दौड़ भाग बनी रहेगी। मेहनत ज़्यादा होगी और फ़ायदा कम मिलेगा, लेकिन 15 जून के बाद स्थितियों में सुधार हो जाएगा।
बात करें अगर कर्क राशि की, तो सूर्य के नक्षत्र में बदलाव होने से आपकी योजनाओं में आक्रामकता आ सकती है। संतान संबंधी सुख बढ़ेगा। सूर्य के प्रभाव से आपकी योजनाएं फायदेमंद रहेंगी। रुका हुआ पैसा मिलने की संभावना बन रही है, लेकिन 15 जून के बाद लेन देन और निवेश में सावधानी रखनी होगी। बात करें अगर सिंह राशि की, तो सूर्य के प्रभाव से आपको नौकरी या कारोबार में फायदा मिल सकता है। आपके लिए ये परिवर्तन पदोन्नति का रास्ता भी खोल सकता है। वर्क प्लेस में आपको अपनी सेहत का ध्यान रखना चाहिए। सूर्य के प्रभाव से प्रॉपर्टी संबंधी रुके हुए काम आपके पूरे हो सकते हैं। माताजी की सेहत में सुधार हो सकता है। आपकी सेहत अच्छी रहेगी, इम्यूनिटी पावर बढ़ेगी। दोस्तों, बात करें अगर कन्या राशि की, तो सूर्य के नक्षत्र परिवर्तन से आपको जॉब, बिजनेस और आर्थिक मामलों में किस्मत का साथ मिल सकता है। दूर स्थान से जुड़े मामलों में फायदा होने के योग बन रहे हैं। मेहनत का पूरा फल आपको मिलेगा। रुका हुआ पैसा भी मिलने की संभावना है। आपके किए गए कामों से बड़े लोग प्रभावित होंगे। बात करें अगर तुला राशि की, तो सूर्य के प्रभाव से समय मिला जुला रहेगा। 15 जून तक सेहत और आर्थिक मामलों में संभल कर आपको रहना होगा। इन दिनों में आपको मेहनत भी ज़्यादा करनी पड़ सकती है। कामकाज में रुकावटें भी आ सकती हैं। 15 जून के बाद आपको मेहनत का थोड़ा फ़ायदा मिल सकता है। सोचे हुए काम पूरे करने में आपको समय लग सकता है। बात करें अगर वृश्चिक राशि की, तो सूर्य के नक्षत्र बदल लेने से आपके रोज़मर्रा के कामों पर प्रभाव पड़ेगा। इसके साथ ही जॉब और बिजनेस में मेहनत बढ़ सकती है। 15 जून के बाद हो सकता है आपको मेहनत का फ़ायदा कम ही मिले। सावधान रहना होगा। बातचीत में आपके राज भी उजागर हो सकती हैं। सेविंग्स खर्च हो सकती हैं। आपके बातचीत के तरीके में आक्रामकता आ सकती है। खुद पर कंट्रोल रखें। बात करें अगर राशि धनु की, तो मृगशिरा नक्षत्र में सूर्य के प्रवेश करने से आपको दुश्मनों पर जीत मिल सकती है। इसके साथ ही आपके दोस्त भी बढ़ेंगे। कामकाज में आपका प्रभाव बढ़ेगा। दाम्पत्य सुख बढ़ेगा। रोजगार के मामले में भी अच्छा समय रहेगा। सेहत संबंधी परेशानी आपकी दूर हो सकती है। बीमारियों से लड़ने की ताकत बढ़ेगी। जॉब और बिजनेस में तरक्की से आप संतुष्ट होंगे। बात करें अगर मकर राशि की, तो सूर्य के नक्षत्र परिवर्तन का प्रभाव आपकी योजनाओं में दिखेगा। इसके कारण प्लानिंग में आक्रामकता आ सकती है। जॉब और बिजनेस में आप ऐसी प्लानिंग बना सकती हैं जिसमें आपका प्रभाव अधिक दिखेगा। आपके लिए फायदे वाला समय रहेगा। संतान की सेहत संबंधी चिंता बढ़ सकती है। लव लाइफ में आपका डोमिनेटिंग बिहेवियर हो सकता है। आपकी सेहत अच्छी रहेगी, इम्यूनिटी पावर बढ़ेगी। बात करें अगर कुंभ राशि की तो सूर्य के नक्षत्र बदलने से आपकी फाइनेंशियल कंडीशन में सुधार होगा। रुका हुआ पैसा मिलने के योग बन रहे हैं। कई मामलों में किस्मत का साथ आपको मिलेगा। आपको अपनी मेहनत का पूरा फायदा भी मिल सकता है। सेहत के मामलों में आपको संभल कर रहना होगा। सिर दर्द और आंखों से जुड़ी परेशानी आपको हो सकती है, इसलिए अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें। बात करें अगर मीन राशि की तो माता की सेहत को लेकर चल रही चिंता कम हो सकती है। प्रॉपर्टी के मामलों में आक्रामक योजनाएं बन सकती हैं, जिससे दूसरों को नुकसान हो सकता है, लेकिन ऐसा करने से आपको बचना होगा। सूर्य के प्रभाव से आप में बीमारियों से लड़ने की ताकत कम हो सकती है। रोजमर्रा के कामों में सावधानी बढ़ेगी। संचार साधनों की मदद से लेन देन और निवेश में फायदा मिल सकता है। दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि आप कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिख दें और वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर दें।